दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं steel authority of India limited की तरफ से वेरियस ब्रांचों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन और केमिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। सैलरी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका steel authority of India limited की तरफ से निकाला गया है। ये आपकी एक पीएसयू कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो फिलहाल यहाँ पर आपकी अलग-अलग ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर एस सी, एस टी और ओबीसी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पर आपकी मैनेजमेंट ट्रेनी टेक्निकल की रहने वाली है। टोटल यहाँ पर आपकी बानवे पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। केमिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर तीन पोस्टों पर वैकेंसी है। Civil इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर तीन पोस्टों पर वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर छब्बीस पोस्टों पर वैकेंसी है। इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर सात पोस्टों पर वैकेंसी है। मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर चौंतीस पोस्टों पर वैकेंसी है। मेटलर्जी इंजीनियर्स के लिए पाँच और माइनिंग इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर चौदह पोस्टों पर वैकेंसी है। बाकी आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है तो ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बात करें आपकी अपर एज लिमिट के बारे में, तो अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठाईस साल रखी गई है। इसके साथ ही एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है chemical, civil, electrical, instrumentation, mechanical, metallurgy या फिर माइनिंग इंजीनियरिंग में, और बी बी टेक में आपके मिनिमम 65% मार्क हैं, आप यहां पर अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ ही यहां पर आपकी एलाइड ब्रांचों को भी एलिजिबल किया गया है। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका सीबीटी एग्जाम के आधार पर होने वाला है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो जो लोग भी यहाँ पर as a technical trainee select होते हैं, सैलरी यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी इकतीस दिसंबर रहेगी। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।